आज हम आपसे ड्रामा सीरियल main agar chup hoon की मुकम्मल कहानी शेयर करने जा रहे हैं। आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे शफा को जब से आतिफ ने प्रपोज किया था, शफा बहुत परेशान थी, मगर यूनिवर्सिटी ना जाकर भी वो कितने दिन आतिफ की नज़र से बच सकती थी। अगले दिन शफा यूनिवर्सिटी गई तो आतिफ को देखते ही शफा जाने लगी, मगर आतिफ शफा के सामने आकर खड़ा हो गया और जल्दी से बोला, शफा तुम्हें मेरे सवाल का जवाब देना चाहिए था, यूं नज़रें फेर लेने से क्या होगा। मैंने तुम्हें जब से देखा है मैं तुम्हें पसंद करने लगा और तुम मेरी मोहब्बत का जब चाहे सबूत ले लो, चाहो तो मैं अभी जो कहो कर दूंगा। इस पर शिफा गुस्से से बोली, आतिफ बहुत हो गई तुम्हारी बातें, आइंदा यूं मेरे रास्ते में ना आना। ये कहकर शिफा चली गई, जबकि सहरिश ने इन दोनों को बातें करते देख लिया। क्लास ऑफ होने के बाद सहरिश ने शिफा से आकर कहा, ये तुमने आतिफ पर क्या जादू कर दिया। यूनी की हर लड़की आतिफ से दोस्ती या बात करने को अच्छा समझती है और वो है कि सिर्फ तुमसे ही बात करता है और तुम में इतना एटीट्यूड है कि तुम उसे जवाब देना भी गवारा नहीं समझती। शिफा बोली, सहरिश तुम जानती हो मैं लड़कों से ज़्यादा बात नहीं करती, बस यही वजह है। फिर ज़ीशान ने जहां सब घर वालों से माफ़ी मांगी, वहीं शमीम चच्ची से बात करने की कोशिश की, मगर शमीम ने साफ कह दिया, आइंदा अपनी ज़बान से मुझे चच्ची नहीं कहना, तुम ये हक खो चुके हो, ना ही मैं और ना ही ईमान तुम्हें माफ़ करेगी, तुम्हें अब इसी पछतावे के साथ ज़िंदगी गुजारनी है। ज़ीशान इसी परेशानी से गाड़ी लेकर निकला कि रास्ते में वो चच्ची की बातें याद कर रहा था कि इसी दौरान उसका एक्सीडेंट हो गया। लोग ज़ीशान को हॉस्पिटल लेकर गए। जब घर वालों को इस बात का इल्म हुआ तो वो फ़ौरन सब रोते हुए हॉस्पिटल पहुंच गए। सब ज़ीशान की ज़िंदगी की दुआएं मांग रहे थे। जैसा भी था, आखिर था तो उनका बेटा। डॉक्टर ने बताया कि खून काफ़ी बह चुका है, इसलिए मरीज़ की हालत खतरे में है, आप बस दुआ करें। आखिर चंद घंटों बाद ज़ीशान की हालत खतरे से बाहर थी। सब ने खुदा का शुक्र अदा किया। जब ज़ीशान को होश आया तो सब घर वालों को पास पाकर वो बहुत खुश था, सिवाय ईमान और शमीम चची के। बाकी सब ने ज़ीशान को माफ़ कर दिया। ज़ीशान ने फिर एक दफ़ा सबसे माफ़ी मांगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मज़ीद आप देखेंगे जब ज़ीशान की तबीयत कुछ ठीक हुई तो शमीम जल्द अज जल्द ईमान की शादी कर देना चाहती थी। फिर शमीम ने अहद आलम के पापा से शादी की तमाम बातें तय कर ली। किसी को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ ना था। ईमान भी शादी के लिए कुछ ना बोली, क्योंकि वो ज़ीशान के लिए अम्मी की नफरत देख चुकी थी। ईमान का दिल सबको छोड़कर जाने के लिए नहीं मानता था, लेकिन अम्मी की जिद के आगे वो खामोश रही। फिर बहुत जल्द ईमान और अहद आलम की शादी हो गई। ज़ीशान के अलावा बाकी सब ही ईमान की खुशियों में शरीक थे। अहद आलम ईमान को पाकर बहुत खुश था, लेकिन ईमान का दिल अभी भी सिर्फ ज़ीशान की मोहब्बत और नफरत में अटका हुआ था। अहद आलम ने इस तरफ तवज्जो ना दी, क्योंकि सब ने यही बताया कि ईमान खामोश तबीयत की है। ईमान की शादी वाले दिन आतिफ को जब पता चला कि शिफा ईमान के ताया की बेटी है तो उसकी खुशी की कोई इंतहा ना थी। और सहरिश भी ये जानकर हैरान हुई कि आतिफ आलम भाई का बेटा है। सहरिश से ये देखकर ना रहा गया कि ईमान को इतना प्यार करने वाला ससुराल मिला, वो बहुत ही अमीर लोग हैं। सहरिश ने सोचा ये सब ईमान आपी के लिए नहीं बल्कि मेरे लिए होना चाहिए था। ईमान की बेरुखी अहद आलम को समझ नहीं आ रही थी। सहरिश ने इसी बात का फ़ायदा उठाया और अहद के दिल में ईमान के खिलाफ शक डाल दिया कि ईमान आपी बचपन से ही ज़ीशान को पसंद करती थी।
इसी वजह से वो आपके साथ खुश नहीं। अम्मी ने ज़बरदस्ती उनकी शादी आपसे कर दी। ये सुनकर आहद हैरान था। ईमान एक दिन जिशान से मिली तो आहद को सहरिश की बात याद आ गई। आहद आलम के शक यकीन में बदल गया और फिर वो ही हुआ जो सहरिश चाहती थी। आहद और ईमान के दरमियान बहुत झगड़े होने लगे। आहद ने ईमान से कहा, मैं सब बर्दाश्त कर सकता हूँ मगर धोखा नहीं। अगर आपको मैं पसंद नहीं था तो फिर शादी ही नहीं करनी थी। ईमान हैरान थी कि आहद को आखिर हो क्या गया है। फिर बहुत जल्द ईमान और आलम फिर बहुत जल्द ईमान और आलम पर सहरिश की हकीकत खुल गई। जबकि आतिफ ने ईमान को अपनी पसंद के बारे में बताया तो वो जानकर बहुत खुश हुई। ईमान आहद आलम के साथ आतिफ और शफा का रिश्ता करने के लिए आई। सब कुछ जानकर खुशी हुई क्योंकि सब कुछ उनके सामने था। सहरिश के लाले से सब खूब वाकिफ थे। सहरिश बातें करने का कोई मौका हाथ से ना जाने देती। शफा और आतिफ का रिश्ता तय हो जाने के बाद सहरिश ही अकेली रह गई थी। सहरिश ने जिशान को अपनी मीठी बातों में लगाया और जिशान को पता ही ना चला वो कब सहरिश से मोहब्बत करने लगा। जिशान ने बताया कि उसने झूठ बोला था, उसने शादी नहीं की। फिर सब घर वालों की रजामंदी से जिशान और सहरिश की शादी का फैसला कर लिया गया, जबकि ईमान भी अहद आलम के साथ खुशी से जिंदगी गुजार रही थी। आतिफ भी शफा को पाकर बहुत खुश था। तो फ्रेंड्स, आपको इस ड्रामा का एंड कैसा लगा अपने राय और कमेंट्स में बताएं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। शुक्रिया।